हेलो फ्रेंड्स वेलकम इन यूट्यूब चैनल्स मार्वेलस कोचिंग्स मैं आप तमाम विद्यार्थों को आज डिटर्मिनांस का लेक्चर वीडियो लेकर के आया हूँ जिसमें डिटर्मिनांस का तमाम पुर्पर्टीज आप सभी को बताया जाएगा इस पुर्पर्टीज के बेस पे आप डिटर्मिनांस का बहुत अच्छे से सोलोशन कर सकते हैं इस्ट्रेंस देखते हैं डिटर्मिनांस सबसे पहले डिटर्मिनांस का डिफिनिशन मैंने अपने माध्यम से लाया है और बहुत ही short definition है आप इससे समझ सकते हैं that square arrangements which we retain as only one shape shape is called determinants students वैसी arrangements वैसी बेवस्था square arrangements का जिसमें written as only one shape जिसको केवल एक ही shape में लिखा जा सकता है वो shape है इस परकार का it's called determinants तो उससे हम लोग determinants कहेंगे ठीक है experience यहाँ पर देखेंगे since determinants is denoted by symbol इसको denote किया जाता है only one symbol d only one symbol del and d e t a अर्थाथ determinant a a for any matrix ठीक है students तो इसको हम लोग denote जो करते हैं वो d से denote करते हैं या del से सुचित करते हैं या d e t a से सुचित करते हैं ठीक है students जैसे as for example मैंने यहाँ पर लिया है जिसका order one है ठीक है students सबसे पहले order order ध्यान देना है जैसे order one कहने के मतलब है one cross one one cross one order two का मतलब है two cross two order three का मतलब है three cross three तो मैंने order one order two order three के रूप में determinants लिया है और मैं इसी के base पर आपको बताना चाहरा हूं यदि order one किसी determinants का है तो उसका जो हम लोग हल करेंगे तो इसका only one वही elements होगा ठीक है students इसको हम लोग modulus के रूप में भी परियोग करते है यदि d निकालना किसी order one है किसी का order one है तो उसका value केवल एक ही elements होगा यही इसका solution होगा यही answer होगा ठीक है students but यदि order two है order two है किसी determinants का order two है students order two है mind में set कर लेना है तो वैसे determinants को हल करने के लिए हम क्या करेंगे इसके लिए कुछ प्रपरटीज है जो आपको flow करना होगा मैं यहां बता रहा हूं देखेंगे determinants जहां पर order two के यह मैंने परियोग किया है a11 a12 a21 a22 ठीक है मैं इसको solution कैसे direction और बीच में जो symbol होगा minus का और यह आपस में जो होंगे यह multiply होंगे ठीक है इसी परकार से इसको हम लोग हल करेंगे ठीक है इस परकार से हम लोग इसको हल करते हैं जिसका हम लोग कर सकते हैं meaning of determinants अर्थात इस परकार से हम लोग इसको meaning को जान सकते हैं हल कर सकते हैं solution कर सकते हैं देखते हैं हमें क्या करना होगा इससे multiply इसमें होगा a22 ठीक है इससे इसमें multiply होगा a11 dot a22 into minus बीच में symbol किसका होगा minus का होगा उसका बार इससे multiply होगा a21 dot a12 ठीक है इसी base पे आपको हल करना है और थात determinants का जो मान होगे यह संपून solution करने के बाद जो value आएगा यानि कि आपस में a11 multiply a2 करेंगे minus symbol होगा फिर a21 dot a12 आपस में multiply करने के बाद जो मान आएगा इस मान में से इस मान को less करेंगे less करने के बाद जो value आएंगे वही value answer कहलाएगा इस प्रकार से determinants को हल कर सकते हैं जिसका order 2 हो ठीक है order 2 जिसका भी हो उसका solution हम इस प्रकार से करते हैं अब ध्यान देंगे order 3 वाले determinants का solution हम लोग कैसे करेंगे इसका meaning क्या होगा कैसे हम लोग हल करेंगे ठीक है friends चलते हैं D जिसमें order 3 A11, A12, A13, A21, A22, A23, A31, A32, A33 इसे हल करने के लिए इसका meaning जानने के लिए students ध्यान देना होगा एक concept पर जो मैं यहाँ पर बता रहा हूँ, इसके लिए मैं परियोग करता हूँ symbol का जिसमे प्लस, माइनस, प्लस, माइनस, प्लस, माइनस, प्लस, भिना पहले प्लस होगा, देन आफ़र माइनस होगा, पुना प्लस होगा, पुना माइनस, पुना प्लस, पुना माइनस, पुना प्लस, पुना प्लस, अर्थात हम प्लस से चालू करेंगे, और एक प्लस, एक माइनस, एक प्लस, एक माइनस, बस इस परकार से माइन में आप सेट कर स सकते हैं इसको याद करने की जरूबत नहीं है बस याद रखना है कि पलस है तो फिर माइनस है आपको सब पता है जहां पलस है तो वहां निगेटिव कहीं छूटता नहीं है इसलिए पलस के साथ माइनस जरूर होता है अर्थात यहां पर पलस के बाद तुरत माइनस लाएंग 3 cross 3 order होगा तभी सेंबूल का इसका हम लोग परयोग करेंगे ठीक है friends और साथ में order 2 cross 2 हो और co-factor निकालना हो तो वहाँ पर भी हम लोग परयोग करते है इस सेंबूल का मैं आगे बताऊंगा co-factor कैसे ग्याद करते है जवाइड कैसे ग्याद करते है इंदभर्स कैसे निकालते है क्रेमर सुलूस क्या है है ना different type का equation हम लोग कैसे हल करते है यह सब ही बात को मैं बताऊंगा आपके lecture वीडियो में ही मैं अभी आगे हल करता हूँ इसका आप ध्यान देंगे इसको notation कैसे करते हैं हम लोग तो सबसे पहले यहाँ पर symbol देखना है क्या है प्लस का है तो students सबसे पहले है प्लस में जो दिया हुआ है इसको हम लोग लेंगे और यहाँ पर एक method का और परियोग करते है students जिसका नाम है topan method topan method students इक कोई method नहीं है मैं बताना चारा हूँ इसको calculation करने के लिए एक method है इसके base पे आप बहुत असानी से इसको हल कर सकते है ग्याद कर सकते है तो topan method का हम लोग परियोग करेंगे students topan method करने के मतलब है कि जिससे पहले आप elements को ले रहे हैं उस elements को बंद कर देना है जैसे इस elements को मैं हल कर रहा हूँ students तो इससे और इससे बंद कर दूँँगा जिसको मैं common लूँगा वो students उसके सामने वाले row और columns close हो जाएंगे बाकी elements जो बचेंगे वे आपस में multiply होंगे ऐसे ऐसे students ठीक है ध्यान देंगे आप तो हम लोग हल करते हैं इसको a11 इसको हल करने के लिए पहले elements को लेंगे देन आप्टर इससे ये close हो गया मेरे पास बच गया elements a22 a23 और यहाँ बच गया students a32 और a33 अब उसके बाद से next देखेंगे यहाँ पर क्या है minus का है तो यहाँ पर हम लोग माइनस देंगे और next elements को लेंगे इसे और ऐसे ये पूरे तोपा जाएगा ये पूरे तोपा जाएगा मतलब students ठेट हिंदी में समझ लिजिए कि जो students कोई ऐसे प्रस्णों को हल करना है वह elements के जश्ट सामने और जश्ट सामने बंद कर देना है close कर देना है देन आफ्र जो बच गया उसी को write करके लिख करके आपको हल करना है ठीक हम लोग चलते हैं again A12 सेम्बल मैं प्लस के बाद माइनस का परियोग किया हूँ उसके बाद देखें इस्टेप और एक close हो जाएगा तो बच जाएगा A21 और यहाँ बच जाएगा A23 और यहाँ हो जाएगा A31 और यहाँ हो जाएगा A33 ठीक है next step हम लेंगे again सेम्बूल प्लस का और A13 ठीक है friends A13 जब लेंगे तो यह से A तो पा जाएगा पूरा close हो जाएगा यह पूरे elements यह पूरे elements close हो जाएगे बच जाएगे A21 A22 और A31 A32 ठीक है यहाँ हल करने के बाद जो मान आएगा वही D का value कहलाएगा ठीक है friends सभी मान जो मान आएगे इस प्रकार से आप D ग्याद कर सकते हैं इसका meaning है इस प्रकार से हम लोग निकाल सकते हैं ठीक है friends अब पूरा यह जो form है यह order 2 के रूप में आ गया करते हैं कैसे हल करते हैं ठीक है अब उसी base पर इसको हल कर लेंगे A11 अब यहाँ पर modulus हटेगा cost आ जाएगा और इस से इस से इसमें multiply होगा A22.A33 minus students इस सब में multiply है पता है ना इस सब में multiply है इसलिए इसको महिला कोर्सर में दिखा दे रहे है minus होगा then after अब इस से इसमें multiply होगा A32.A23 ठीक है अब next हम लोग यहाँ पर हल करते हैं A12 into यहाँ पर हो जाएगा A21.A33 minus A31.A23 ठीक है इस्टुडेंस next यहाँ पर प्लस है तो प्लस दूँगा और जो into में है वह 1,3 है into हम multiply करेंगे इस से इसमें हो जाएगा A21.A32 into minus अब इस से इसमें multiply होगा इस्टुडेंस A31.A22 बस इस परकार से आप हल कर सकते हैं यानि कि इसका मान इसका मान इसका मान सभी मान आपको दिये हुए रहेंगे वह सभी मान को इस सुत्र पर आप बठा देंगे आपका मान ग्यात हो जाएगा D हल हो जाएगा ठीक है इस्टुडेंस इस परकार से हम लोग notation करते हैं जब किसी का भी determinants ग्यात करना हो modulus ग्यात करना हो यदि कोई matrix कर रूप में दिया हुआ रहेगा experience तब पर भी हम लोग करभाट करेंगे modulus कर रूप में और modulus हल करने के लिए इस परकार से हल करते हैं इसको आप लोग skin shot ले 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 और आप notes कर ले ठीक है experience ध्यान देंगे जैसे यदि कोई matrix दिया हुआ है जैसे कोई matrix यदि दिया हुआ है as for example a is equal to 1, 2, 3, 3, 1, 2 1, 2, 3 ठीक है students इस परकार से यदि दिया हुआ है तो matrix रूप में दिया हुआ है determinant नहीं matrix रूप में दिया हुआ है तो a का mode यदि हमको गयाद करना हो तो हम students इसको गयाद कर सकते हैं इसको हम लोग convert कर सकते हैं 1, 2, 3 3, 1, 2 1, 2, 3 ठीक है students इस परकार से हम लोग इसको write कर सकते हैं लिख सकते हैं और आगे जो determinants का properties है उसके base पर आप हल कर सकते हैं ठीक है students अब आगे देखेंगे हम लोग next देखते हैं जो मेरे pass point है pattern of the determinants बाव थी important topic pattern of the determinants आखिर हम लोग किस परकार से determinant को retain करते हैं दिखता है कैसा यह हम लोग जानेंगे ठीक है तो जिस परकार से मैंने बताया था matrix में same pattern determinant का ही होता है but same rule change होता है क्योंकि determinants का कोई shape नहीं है केवल मात्र एक ही shape है वो है इस परकार का ठीक है friends इस परकार का shape है और कोई दुसरा shape नहीं है बस यही shape माइन में याद रखना है इसी shape को हम लोग determinants के नाम से जानते है और इसको different type के properties है वो सभी properties को आपको माइन में set करके आप हल कर सकते है ठीक है students तो चलते हैं देखते हैं हम लोग determinants के determinants का pattern कैसा होगा तो determinants का pattern है वो बस वही row के रूप में and column के रूप में different number हो सकते हैं ठीक है जैसे a11, a12, a13, a1n अर्थाक n जो यहाँ पर सुचित कर रहा है students row की संख्या column की संख्या sorry friends column की संख्या क्योंकि इस और में बढ़ रहा है ठीक है और ऐसे संख्या हम लोग columns को देखते हैं जैसे यहाँ पर देख रहा है column 1 इसमें जतना भी देखें इस सब में value जो होगा यहाँ पर देख रहा है 1, 1, 1, 1 यानि column 1 यहाँ पर देखें students 2, 2, 2, 2, 2, 2 अर्थात students इक column 2 हो गया उसी परकार से यहाँ पर 3, 3, 3, 3, 3, 3 column 3 उसी परकार से यहाँ पर n, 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 n यानि column n हो गया ठीक है अब हम लोग ऐसे चलेंगे तो इसको हम लोग रो बोलते हैं students रो अब यहाँ पर जो फर्स्ट वेलू होगा 1, 1, 1, 1 यानि कि फर्स्ट 1 यानि कि रो 1 उसी परकार से 2, 2, 2 यानि कि रो 2 3, 3, 3, 3 रो 3 m, m, m यानि कि रो m जहां पर भी order कुरूप में दी m, cross n दिया होगा यानि रखेंगे कि जो फर्स्ट होता होगा रो होता है रो होता है रो होता हो columns होता है ठीक है और इस shape में जब रहेगा तो आप समझेंगे कि यह determinants है ठीक हम लोग definition के माध्यम से देखेंगे कि रो क्या है और columns क्या है और इसमें जो pattern में जो elements सब जो दिया हुआ है A11, A11, A12, A13 यह सब को क्या करते है तो experience मैं बताना चाहता हूँ कि इस परकार के जो direction देख रहे है ऐसे इसको हम लोग row के नाम से जानते है और इस परकार के जो direction है इसको हम लोग column के नाम से जानते है ठीक है बस चर्चा only one row and columns और इसमें जितने भी यह सब देख रहे हैं numbers यह सभी numbers elements है क्या है elements है of elements are called row, वैसी बिवस्था, वैसी arrangement, जो horizontal form elements का arrangement किया गया है, जो horizontal रूप में arrangement किये गए elements को ही हम लोग रो काते हैं, ठीक है, the horizontal arrangement of elements, elements का horizontal arrangement is called, are called row, वह रो कालाता है, ठीक है friends, columns, the vertical arrangement of elements are called columns, वैसी arrangement, वैसी बिवस्था है, जो elements का, जो vertical form में होता है, वह मेरा का कालाता है, columns कालाता है, वह columns कालाता है, ठीक है friends, next समलों जखेंगे elements, elements किसे कहेंगे, ठीक है, तो elements के लिए बस, same परकिरिया है, the number, the number in the arrangement are called elements, arrangement में जितने भी numbers हैं, arrangement में, जितने भी numbers हैं, यह सभी numbers को हम लोग elements करते हैं, ठीक है students, इस परकार सब को पता हो गया होगा, कि row किसे कहेंगे, columns किसे कहेंगे, elements किसे कहेंगे, और pattern of matrix, or pattern of determinants, क्योंकि topic चलना है, determinants का, तो अब mind में setup करेंगे, pattern of determinant, अर्थात only one shape, and total elements इसमें include रहेंगे, और उसी elements को हम लोग row, column, और साथ में elements के रूप में ब्याक्त कर सकते हैं, और इस परकार के जब shape होगा, और उसमें elements रहेंगे, तो सभी elements को हम लोग, और इस बिवस्था को determinant के नाम से जना जाता है, students, ठीक है, और हम लोग देखें कि notation and इस परकार का symbol, किस परकार का symbol, determinant का होता है, तो determinant का D से सुचित करते हैं, डेल से सुचित करते हैं, और DTA से सुचित करते हैं, ठीक है, और जिसका order 1 होगा, तो उसका solution भी वही elements होगा, वही केवल होगा मान, ठीक है, जिसका order 2 होगा, तो हम उसको बोलेंगे कि इसका solution के लिए, इससे इसमें multiply, इससे इसमें multiply, बीच में symbol, माइनस का होगा, और दोनों आपसे multiply होंगे, हल कर लेंगे, वही D का मान कहलाएगा, ठीक है, और जब order 3 होंगे, तो इसके लिए हम लोग बताए कि तोपर मेथरा का परियोग करते हैं, अब तोपर मेथरा के माधियम से elements हो को एक-एक बंद करके, को लोज करके, बाकी elements हो को notation करते हुए हम लोग हल करते हैं, ठीक है students, तो इस पकार से आपको समझ में आ गया होगा, इतना, मैं आगे मैं आपको बताना चाहरा हूँ, ठीक है, तो students हम लोग दखेंगे, determinants का properties, जो solution करने के लिए हमको परियोग करना परता है, जिसमें, some important and fundamental properties of the determinants, ठीक है friends, some important and fundamental properties of the determinants, हम भी सेस करके, determinants का जो fundamental properties है, जो mallic properties है, मैं वह सी properties को बता रहा हूँ, और इसी base पे आप हल कर सकते हैं, ठीक है, मैं इसके बाद आपको बताऊंगा, determinants का solution करने का method क्या है, working rules of determinants, ठीक है, और उसी base पे संपूर्ण determinants को आप हल कर सकते हैं, तो पहले हम लोग देखते हैं, properties, की determinants का properties है क्या, तो determinants का properties, जो कहता है, जो special है, उसको मैं कुछ लिखाऊं, some important and fundamental properties of the determinants, ठीक, जिसमें कुछ विशेश, properties है, जो determinants के लिए परयोगत होते हैं, मैं वही properties को आपके board के सामने लाया हूँ, ठीक है, जिसमें first कहता है, कि if possible then, यदि possible हो, तब tacking common point in any row or any columns of the determinants, यदि possible है, तो मैं किसी भी row और किसी भी column से, determinants से मैं common ले सकता हूँ, ठीक है, जैसे, as the example, यदि मान लिया जाए, कि determinants which culture दिया हुआ है, 3 है, 6 है, 2 है, 1 है, ठीक है friends, अब यहाँ पर देख सकते हैं, कि यहाँ पर 3 है, यहाँ पर 6 है, अर्थात इस direction को मैं row कहूंगा, यानि कि इस direction में row, और इस direction में row, इस direction में columns, इस direction में column, ठीक है, तो आप first row को देखेंगे, first row को आप देखेंगे, तो यहाँ पर 3 है, यहाँ पर 6 है, इसमें common है, common students किसे कहते हैं, पता है न, common जैसे, यदि 2 पलस 6 है, इसमें सो common हमको लिखना लेना है, तो इसको हम लोग लिख सकते हैं, इसको 1 multiply 2 plus 2 multiply 3, और थात ही, इसको गौर से देखें, तो 2 इसमें और 2 इसमें दुनों मिल रहा है, तो इसको हम लोग tacking कर लेते हैं, तो common कहलाता है, इससे 2 हम लिख लेंगे, तो 1 plus 3, याई 2 मेरा common कहला है, ठीक है, इसी base पर यहाँ पर हम लोग common लेंगे, ठीक है, जैसे, आप यहाँ पर देखें, हम कर सकते हैं, इसमें tacking common r1, आप देखेंगे, first r1 में tacking common है, क्या common है, 3, इसमें सम्झे 3 common ले सकते हैं, तो जब 3 common लेंगे इस प्रेयन, तो 3 common हो जाएगा, यहाँ क्या बचेगा, 1 बचेगा, और 2 हो जाएगा, 2, 1, इसको उनको solution करना चाहें, तो क्या कर सकते हैं, 3 तो 3 रहेगा, into, है ना, into, अब इससे, इसमें multiply होगा, इससे, इसमें multiply होगा, यह वो direction बता है, किस प्रकार से direction होता है, बीच में same rule minus का, अब यह अपस में multiply होता है, तो यहाँ पर क्या होगा, 1 multiply 1, यानि 1 हो जाएगा, minus 2 multiply 2, तो 4 होगा, है ना, अब इसको हल कर लिजे, कोश्टक को तोल लिजे, तो यहाँ पर 3 multiply, 1 में से minus 4 जाएगा, 3 अर्थात माइनस 9 इसका answer होगा, ठीक है, तो determinant का सबसे first property है, कि आप किसी भी row या किसी column से tagging common ले सकते हैं, ठीक है friends, इसी परकार से यदि रहता है, यहाँ पर इस परकार से रहेगा, इसको मैं मिटा रहा हूँ, है ना, जैसे, यदि इस परकार से रहता है, तो आप कैसे common लेंगे, जैसे देखेंगे, determinant is equal to, 1 है, 2 है, 4 है, और यहाँ पर 12 है, ठीक है, आप बताएंगे common क्या होगा, तो common experience इस में से हम देख रहे हैं, कि row में मेरा, इस direction में, row में common नहीं है, इस direction में, यहाँ पर हम लोग ले लेते हैं, 5 कर द रहे हैं, ठीक है students, इस direction में लोग चलते हैं, तो इस direction में भी common नहीं हो रहा है, पर तो common अब देखें, ऐसे, columns में, तो 1, 5 में, common नहीं है, पर तो इसमें common है, है ना? तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं tagging tagging common c2 कितना common रहे हैं? four ठीक है? इसमे से four common निकल जाएगा तब क्या मान होगा? four common निकल गया. किसे निकले हैं? c1 से निकले हैं तो यहाँ प्रो one, five same रहेगा. इसमे वह जाएगा 1 और यहाँ 4 कुमन निकल लिए 12 में से तो 3 होगा ठीक है एक्सप्रेंट्स अब इसको हम लोग हल करते हैं तो फोर अब यहाँ पहुत जाएगा 3 माइनस 5 अब इसको पूना हल कर लिजिए तो 4 into minus 2 क्योंकि 3 में 5 जाएगा तो 2 होगा minus 2 क्योंकि इसका symbol minus का है अब इसको multiply किजिए तो minus 8 यही इसका answer होगा तो इस प्रकार से हम लोग कर सकते हैं कि row में कैसे common लेंगे और column में हम लोग common कैसे लेते हैं तो properties number first आपको clear हो गया होगा कि कारना क्या है सबसे पहले determinants के कोई भी प्रसनली रहेंगे वह order 2 हो या order 3 हो किसी भी तरह का हो तो आप tagging common कर सकते हैं या determinant का सबसे first properties करता है ठीक है next जो property number 2 है यह काता है कि if every elements are 0 if every elements are 0 of any row किसका 0 तो किसी भी row का तमाम elements 0 ठीक है and column and column और किसका column का यदि row और columns के किसी भी रो रोज में या columns में total elements यदि 0 होते हैं 0 है in determinants किस में determinants में then तब its solution भी 0 तो उसका मान क्या होगा 0 होगा उसका value 0 होगा जैसे students यहाँ पर देखेंगे as for example ठीक जैसे यदि मैं determinants ले रहा हूं है ना यहाँ पर ले लिया 2 है 3 है 4 है 1 है 2 है 3 है 0 0 0 ठीक इस प्रकार के दी प्रस्न दिये हुए है ना और पुछेगा कि इसको find out किजिए हल किजिए solution किजिए तो students पूछ नहीं करना इसको क्योंकि यहाँ पर all elements देख रहे हैं है ना यहाँ पर लीख सकते हैं कि रोज 3 ना रोज 3 अल इलिमेंट अल इलिमेंट अल इलिमेंट्स आर जीरो ठीक सो सोल्यूशन भी जीरो सोल्यूशन भी क्या होगा 0 होगा अर्थात हम लिख सकते हैं डी बराबा कितना बेलू होगा जीरो आप देख रहे हैं हाँ पर कि जो रोज है टोटल इलिमेंट्स जीरो है इस पर्पतिज कहा थाँ डिटर्मिनांट का कि किसी भी डिटर्मिनांट में यह तोटल इलिमेंट्स रो एधा जीरो हो जाते हैं तो उसका value 0 होगा, clear, इसी प्रकार से columns में भी, जैसे, determinants हम लोग ले रहे हैं, example में, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 0, 0, 0, ठीक है, तो बताएंगे कि यहाँ पर क्या है, c1, c1, c3 न, 1, 2, 3, c3, all element, are 0, इसमें कि total मान का है, 0, so, solution B, 0, तो इसका विमान का हो जाएगा, 0 हो जाएगा, यानि कि D is equal to का होगा, 0, यही answer, ठीक, यानि कि आपको, second number जो परपर्टीज था, इस परपर्टीज आपको पता हो गया होगा कि करना क्या है, है न, ऐसे परपर्टीज, number 2 में हमको ध्यान देना है, कि हमेशा, row के all elements है जीरो है, उसका मान 0 होगा, columns के all elements 0 है, तो 0 होगा, एक, यह depend नहीं करता है, केवल इहां 0 हो, है न, यह historians and आप जीरो हो सकता है, यह जीरो हो सकता है, सभी में कहीं भी हो सकता है, पर तो दो elements 0 ना हो, दो road 0 ना हो, है न, कोई भीएक element 0 हो, केवल एक road पूरे 0 हो, ठीक है, तो वैसे condition में हमेशा 0 होगा, या पूरे columns 0 हो, तो 0 होगा, clear, next property number 3 आप देखेंगे, कहता है, in any determinants, कोई भी determinants में, if 2 row, 2 row of 2 columns, और 2 columns are same, क्या हो, same हो, according as number, वह number से, number के अनुसार, वे number से, यदि same हो, 2 row या 2 columns, आपस में, same हो, then its solution भी 0, तो उसका भी मान क्या होगा, 0 होगा, तो उसको आगे हल करने कोई 0, जरूरत नहीं है, आप वहाई से आप बता सकते हैं, कि इसका value क्या हो जाएंगे, 0 हो जाएंगे, clear, वहाँ पर लिख देंगे, कि by properties, clear properties कहता है, कि वैसे, 2 row या 2 columns, आपस में दी, बराबर हो, तो उसका value, 0 होगा, clear, जैसे, आप देंगे, आप देंगे, यहाँ पर, example, determinants is equal to, मैंने ले लिया है, ऐसे, 1 है, 2 है, 3 है, 1, 2, 3, 1, 2, 3, यहाँ पर हो ले रहा है, 4, 5, 6, 4, 5, 6, 4, 5, 6, ठीक है, यहाँ पर हो ले रहा है, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, आप इसको गौर से देंगे, students, ठीक, यहाँ पर, 123, 123, 123, 123 है, 456, 456, 456, 123, 123, 123, ठीक, तो इसमें क्या है, R1 और R2 आपस में क्या है, बराबर है, यहाँ निक सकते हैं, R1 is equal to, R2, आपस में क्या है, बराबर है, सो, determinant क्या होगा, 0 हो जाएगा, यानि कि 2, R2 आपस में क्या है, सेम नमबर है, यानि कि 123, यहाँ भी, सभी में, यहाँ भी 123, पाकी एक, R2 जो है, डिफरेंट है, तो ऐसे में क्या होंगे, 0 होंगे, क्लियर, फिल्म पूर्ण ध्यान देंगे, जैसे, एरे डिटर्मिन आंट इचकल तू दिया हुआ है, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ठीक है, हाँ, यहाँ पर R3 होगा ना, ठीक है, क्योंकि इसको हम लोग R1 कहेंगे, यह मेरा R3 है, यहाँ पर क्या होगा, R3 होगा, ठीक है, R1 इसकल तू R3, क्लियर, अब यहाँ पर ध्यान देंगे, कि, यहाँ पर भी मैं सुधार दर आओं, 1, 2, 3, अब गौर से देखेंगे, T456, 456, 456, इस टोटल कोलम्स, यानि C3, और यहाँ पर देखेंगे, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, C, E, C1, 1, 2, 3, 1, 2, 3 है, बट इसमें 2, 3, 1 है, इस सेम, नहीं है, तो ऐसे कर्णिशन में क्या होगा, कोलम्स, C1 इसकल तू, C3, ठीक, C3, सो, D1 कल तू, क्या हो जाएगा, 0, इस परकार से आप कर सकते हैं, हल कर सकते हैं, है ना, यह D1 परकार कहीं प्रस्न दिया हुआ है, exercise में, तो आपको इसको solution करने की जरूवत नहीं है, आप direct उसका answer क्या लिख सकते हैं, 0 लिख सकते हैं, यह determinant के properties कहता है, clear, next, प्रस्न आपके बीच, जो properties की रूप में है, जो हमेशा पर्योग किया जाता है, वो properties number 4 है, ठीक है, ध्यान देंगे, if any determinant, if any determinant, किसी भी determinant में, यदि, have form the flow, then its solution will flow, if any determinant have form the flow, then its solution will flow, ठीक है, किसी भी determinant में, इस परकार के दी, form दिया हुआ है, तो हम, वहाँ solution भी flow, यानि, उसका solution भी इस परकार से flow करेंगे, यदि इस परकार के question दिया हुआ है, है ना, तो उसका solution हम, इस परकार से लिखेंगे, clear, किया किया है इसमें सोकिए किया किया है तो सबसे पहले इस में scheint यहां जाएँ और बाकी व्यां यहां पर हो जाएगा और और जब जीरो है तो कोई उसका आगे अस्तित में नहीं है तो सब जीरो हो जाएगा क्योंकि आप डिटर्मिनांस के जो हम रूल्स बताये थे पीछे बोडुलस ग्याद करने के लिए तो हाँ पर क्या बोले थे कि इंटू में होगा इसको यहींन को जीरो जाएगा तो ऊसी प्रिकास इसको लेंगे तो पूरा सो बताया भी थे कि सबसे पहले सोता है फिर माइनस होता है ठीक है तो यहां पर किया प्लस में ही रहेगा आप X ले लिए E cut E cut पूरे cut गया तो A B A 1 B 1 बच गया ठीक है उसी को यहां पर मैंने राइट कर दिया है X A B A 1 B 1 यानि कि इस परकार से आप उसका हल कर सकते हैं आई थो एजामपल जैसे देखाएंगे जैसे दिया हुआ है 2 जैसे दिया हुआ है 002 123456 ठेक D is equal to E दिया हुआ है हमको इसका solution करना है तो solution करना है तो हमको कुछ नहीं करना है इसमें बस परपटी से चल देंगे परपटी क्या कहता है 002 है तो 2 जैसे बाहर निकल जाएगा और E पूरे cut या बच जाएगा क्या 1245 अब पुना सलूशन का परियोग कर लेंगे तो 2 तो 2 रह जाएगा यहां एक से 5 में बुना होगा तो 5 होगा माइनस 2 से 4 से 2 में तो 8 होगा अब यहां क्या होजाएगा 2 multiply माइनस 3 यहीं 3 दुना के 6 माइनस 6 यह अंसर हो जाएगा इस प्रकार से आप सलूशन कर सकते हैं प्रपर्टीज नंबर फोर भी आपको क्लियर हो गया बना सकते हैं किस प्रकार से बनाना है क्लियर अब देखेंगे प्रपर्टीज नंबर 5 डिटर्मिनान सलूशन करने का प्रपर्टीज नंबर 5 कैसे हम लोग करेंगे next and last प्रपर्टीज है कहता है कि if possible then यदि possible है applied interchange form between rows and columns of the determinants यदि possible है तो हम row को changing कर सकते हैं row में and columns को changing कर सकते है columns में ठीक है कैसे changing करेंगे so यहाँ पर देखेंगे है ना इसको मिटा आते हैं एक बार आप लोग इसको ले लीजिए zooming कर लीजिए और आपने notes book में notes कर ले ठीक है चलिए इसको मिटा आते हैं है ना देखेंगे last properties last properties कहता है interchange form एक पोसिबल यह पोसिबल है तो हमको interchange कर सकते हैं row to row and columns to columns जैसे as for example D is equal to मैंने लिया है A, B, C, A1, B1, C1, A2, B2, C2 ठीक है तो हम लोग इसको transfer कर सकते हैं जैसे यदि हमको R1 के जगा पर लानना है R2 करना है तो R2 के जगा पर R1 इस परकार के symbol का हम लोग पर्योग करेंगे reversible reaction जिसे नहीं पढ़े है chemistry में है ना उसी परकार से यहां पर हम लोग changing करते हैं interchange करते हैं इसी को बोलते हैं interchange जैसे R1 के जगा पर R2 कर दिये R2 जगा पर R1 कर दिये यहां पर हम इस परकार से simple का पर्योग करेंगे ठीक है जैसे इसको यदि हम हल करते हैं तब क्या हो जाएगा R1 आ गया R2 पर R2 चल गया R1 पर यहां जाएगा A1 B1 C1 A B C A2 B2 C2 ठीक है इस परकार से interchange कर सकते हैं है नa आप किसी परकार से कर सकते हैं इसको interchange कर सकते हैं R2 R3 में आप समझ गयूँगे इसी परकार से same condition column changing भी कर सकते हैं जैसे C1 को C2 मे हमको changing करना है C1 को C2 में changing करना है तब बताइए ये था क्या? R1 था, R2 था और ये R3 था ये बताएंगे C1 था, C2, C3 हमको changing क्या करना है? C1 को C2 में और C2 को C1 में तो आप देखें ये आ जाएगा कहा? C2 आ जाएगा यहाँ यानि कि B, B1, B2 A, A1, A2 ठीक है? और जहाँ C3 है उसको मैंने कोई changing नहीं किया है तो वह ही रहेगा यानि कि C, C1, C2 ठीक है? इस प्रकार से changing कर सकते हैं इसी को हम लोग convert ऐसे भी कर सकते हैं C2 को कर सकते हैं C3 में या C2 को हम लोग changing कर सकते हैं C1 में किसी भी तरह से आप changing कर सकते हैं आप समझ चुके होंगे ठीक है? तो इस प्रकार से आप लोग maintain कर ले और मैं अब बताने माला हूँ आगे to find the value of determinant हम लोग determinants का मान कैसे ग्याद करते हैं ठीक है? इसके लिए कुछ properties का परियोग करते हुए आपको operation किस पकार से करना है? मैं उसको बताना चाहरा हूँ जैसे सबसे फस्ट आप इस चार्ट को देखें इस चार्ट में मैंने पूरे समझाया है फस्ट है interchange of second and third row यदी possible है जैसे मैंने प्रपरटीजें बताया था यदी possible है तो हम लोग interchange कर सकते हैं interchange करने के लिए हम लोग इस प्रकार से retain कर सकते हैं और उसका symbolic हम लोग इस प्रकार से देखा सकते हैं यानि कि r2 के जगा पर मैंने किस का changing किया है? r3 का ठीक है? अर्थात interchange of second and third क्लियर? next है columns में कैसे करेंगे हम लोग interchange of first and third columns हम लोग changing कर रहे हैं किसका? columns का third और first का third और first करेंगे अथा समझ रहे हैं इसे determinant के लिए a, b, c, a1, b1, c1 a2, b2 c3 मैं बात कर रहा हूँ first और third का तो हम लोग changing करना हो तो हम लोग कर सकते हैं इसके जगा पर इसको अब इसके जगा पर इसको ठीक है? यदि आप solution कर रहे हैं और solution करते समय यदि आपको लगता है का ऐसे करने से मेरा solution अच्छा से हो सकता है तो हम लोग interchanging कर सकते हैं columns में या row में आप या तो column से चल सकते हैं या तो row से चल सकते हैं जिससे चलना होगा समपून solution तक उसी परकिरिया से चलते रहना होगा है ना? next है multiplying each elements of second row by minus 5 मैंने का कर दिया है कि multiplying each elements मैंने सब भी elements हो में multiply कर दिया है of second row किसका? सब भी row में आप ध्यान रखेंगे experience कि जब भी multiply होगा तो row में multiply कर रहे हैं तो इसमें भी इसमें भी multiply होगा पर तो single elements के साथ multiply नहीं होता है ना? याद रखेंगे जैसे किवल यहाँ minus 5 से multiply हम लोग नहीं कर सकते हैं जब ही multiply होगा तो row में ही होगा तो sum पून elements में होगा clear? तो जैसे हम भी multiply मैंने कर दिया है r2 में minus 5 से r2 यानि कि r2 जितना भी है सब ही में minus 5 से multiply होग कर सकते हैं यह दि possible है next यहाँ लिखे है multiplying each elements of first columns by 1 by 3 हमको यह दि possible है हल करना है तो multiply कर सकते हैं c1 में भी जैसे मैंने यहाँ पर multiply करके दिखाया है कि c1 में 1 by 3 से multiply करना है तो उसके लिए हमको cancel notation करना होगा तो यहाँ पर हमने c1 के जगर पर क्या कर दिया है 1 by 3 c1 यहाँ कि c1 में 1 by 3 से multiply हो गया ठीक multiplying each elements of third row by 6 and adding it to the corresponding elements of second row मैंने क्या किया है कि second row में second row को adding करते हुए third row में 6 से multiply किया है ठीक है इसी को मैंने mathematics भासा में यहाँ पर return किया है इसको कैसे करना होगा तो r2 के अस्थान पर r2 plus 6 r3 ठीक है इस प्रकास से आप operation कर सकते हैं solution के लिए है ना next यहाँ पर देखेंगे multiplying each elements of second columns by minus 3 and adding it to the corresponding elements of first columns clear यानिक इस्टेंस first columns में हमको क्या करना है adding करना है c1 को and c2 में हमको multiplying करना है minus 3 से ठीक है मैंने वही काम किया है c1 के जगा पर c1 के साथ adding करते हुए c2 में minus 3 से multiply किया है ठीक है तो इस परकार से आप हल कर सकते हैं इसी बेस पर मैं एक प्रस्ण को आपको दिखाता हूँ जो की आप हल कर सकते हैं देखेंगे और हमेशा आप ध्यान देंगे कि डिटर्मिडान्स को हल करने के लिए आपको प्रपर्टीज और ओपरेशन पर विशेश जोर देना होगा ठीक है एक क्यूचर मैं ले रहा हूँ काता है फर्स्ट क्यूचर evaluate 2 3 5 7 8 9 65 75 86 ठीक है इस फ्रेंज हमको इसको सोलूशन करना है मान ग्यात करना है है ना तो हम क्या करेंगे कि ताकि इसका बेल्यू ग्यात हो सकता है तो सबसे पहले जो प्रस्ट दिया हुआ है उसको हम लोग write कर लेंगे है ना जो प्रस्ट दिया है यानि कि D बड़ाबच दिया हुआ है 2 है 3 है 5 है 7 है 8 है 9 है 65 है 75 है 86 है ठीक है अब आप सोचें सबसे पहले properties के बारे में सोचें कि वह properties यहां पर लागू हो रहा है कि नहीं है ना आप condition को समझे दिमाग को स्थिर करते हुए आप सोचिए क्या कर सकते है सबसे पहला property बताये थे interchanging interchanging से कोई फायदा यहां पर नहीं है आपस में दो elements बराबर है आपस में दो elements आपस में दो row बराबर है या दो columns बराबर है नहीं है किसी भी determinants के सभी elements 0 त्यूँ नहीं है 0 नहीं कर सकते है तो जो हम 6 properties बताया था 5 properties बताया था वह 5 properties में से कोई properties यहां पर लागू हो रहा है नहीं हो रहा है तो अब ही जो मैंने operation करने के आपको बताया है ना उस operation करने के बाद उसमें से कोई ना को एक property इसमें लगू हो जाएगा ठीक है? मैं इसलिए इस प्रस्ण को लिया है कि आपको यह भी पता चल जाए? वो भी पता चल जाए जैसे आप देखेंगे ना? यहाँ पर देखेंगे जैसे यदि columns इसको हम लोग का कहेंगे? यह है R1 यह है R2 यह है R3 C1 यह क्या है? C2 और यह C3 है ना? तो आप यहाँ पर देखेंगे यहाँ पर हमने कोई काम कर रहा हूं ठीक ना? यानि कि C3 के अस्थान पर? किसका अस्थान पर? C3 के अस्थान पर C3 माइनस 9C2 कर रहा हूं 9C2 करने से मेरे क्या फैदा होगा? इस तो यह हैं सोच सोचेंगे जैसे 9 से गुना करते तो 9 सते कितना हो जाएगा? 63, 9 गुने 7, 63 होगा और 65 में से 63 जाएगा तो कतना बच जाएगा? 2, यहां पर यह ओला यह ओला दुनों सेम हो जाएगा फिन यहां देखिए 9 से गुना करेंगे तो 9, 8, 72, 75 में से 72 जाएगा तो 3 बराबर हो गया फिन देखिए 9 9 81 है कतना है 86 86 में से 81 जाएगा तो कितना बजाएगा पांच यानि कि यह दुनों बरापर हो जाएगा तो जहां दो elements दो columns यह आपर से बराबर हैं तो क्या होगा उसा value 0 है ना तो हम इस परकार से हल कर सकते हैं ठीक है ऐसे करने से क्या मेरा बन जाएगा यानि कि यहां पर 2 यहां पर 3 यहां पर 5 यहां पर 789 प्रन्तु यहां पर C1 के जगए C3 की जगए मने क्या changing किया है C3-9C2 ठीक है तो यहां कितना हो जाएगा 65 है और 9 63 63 में से कितना हो जाएगा दू यहां हो जाएगा नो अठे बहात्र पच्छाता तो तीन यहां पर नहुंग आशी छे आशी तो कितना हो जाएगा पांच ठीक यहां पर हम लिख सकते हैं कि C1 is equal to C2 C2 C3 ना C3 C1 is equal to C3 आपस में क्या है बराबर है so by properties प्रोपर्टिज करन सर क्या हो जाएगा determinant is equal to 0 यहां इस का मान क्या हो जाएगा 0 इस प्रकार से आप हल कर सकते हैं है ना मैं अगले क्लास में इस समबंधित विभिन प्रकार के जो exercise के प्रस्ण है वे सभी प्रस्णों को मैं हल करूंगा है ना आप यहां तक notate कर ले समझ ले और देन आप्टर किसी परकार के दिए प्रोब्लम हो तो आप हमको जरूर को मेंट करें और friends मेरा वीडियो शुरू से लेकर के अंतिम तक जरूर देखें क्योंकि बहुत अच्छा तरह से मैंने देने का प्रयास करता हूं और सारे exercise के जो प्रस्ण है उससे संबंधित पहले मैंने वीडियो में थियोरी देता हूं और उस थियोरी को आप by exercise by exercise आप नोट करते चले उ और जरूरत मंदों तक जरूर शेयर करें थैंक्यू धन्यवाद